सभी elements और कुछ compounds का अपना एक natural cycle होता है। इसके लावा हम मनुष्य के योगदान को भी देखेंगे जब हम fossil fuels का उपयोग करते हैं। सबसे पहले natural यानि प्राकृतिक carbon cycle की बात करते हैं। क्या आप उस process के बारे में जानते हैं जिससे पीड़ पौधे carbon लेते हैं और oxygen छोड़ते हैं। जानवर इन पेड़ पौधों या अन्य जानवरों को खा कर ग्रो करते हैं। इन सभी life processes को पूरा करने के लिए पौधे और जानवर oxygen की सहता से carbohydrates को यूज करके energy प्राप्त करते हैं। और वातावरंड में वापस carbon dioxide उत्सरजित करते हैं। Living organisms जब भी grow करते हैं तो वे छोटे monomer molecules से बड़े polymer molecules बनाते हैं। उधारन के लिए हमारी skin, muscles और अन्य organs के लिए जरूरी proteins, amino acids के आपस में जोड़ने से बनते हैं। वही cellulose और starch जिनसे फूल, पत्तियां, जड़ें और पौधों के कई अन्य parts बनते हैं, वे sugars के मिलने से बनते हैं। Genes को बनाने वाले DNA जो की सभी living things को कंट्रोल करते हैं, bases, sugars और phosphates से मिलकर बने होते हैं। पेड़ पौधे इन simple molecules को photosynthesis द्वारा मिलने वाले carbon और जमीन से मिलने वाले mineral से बनाते हैं। दूसरी और जानवरों को ये molecules ready made मिलते हैं, जब वे पौधों या अन्य जानवरों को खाते हैं, लेकिन उन्हें food polymers को छोटे molecules में तोड़ना पड़ता है। तो बताइए ये process क्या कहलाता है। वीडियो को रोकिए और सोचिए। इसे digestion कहते हैं, यानि भोजन को छोटे छोटे भागों में तोड़ना ताकि वो हमारे blood में absorb हो सके और बेशाक इस process में काफी energy के आवशकता होती है। सभी living things यानि सजीव इसे respiration द्वारा प्राप्त करते हैं। कुछ monomers जैसे की sugar को oxygen के साथ फिर से join किया जाता है और हमारे भोजन में carbohydrates का यही मुख्योप योग है। Carbon dioxide photosynthesis द्वारा वापस इस cycle में आ जाती है।